तो जय हिंद साथियों, देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो द प्लेटफॉर्म के द्वारा क्वेश्चन बैंक निकाला हुआ है, आज की इस वीडियो में उसका दूसरा सेट देखने वाले हैं। देखिए दूसरा सेट में जो बिहार सचिवालय के द्वारा जो एग्जाम लिया गया था 2013 में, उसी का इसमें जो है संपूर्ण रूप से प्रश्न दिया गया है। देखिए किसी भी एग्जाम को क्रैक करने का सबसे अच्छा विकल्प यही रहता है कि सबसे पहले उसका प्रीवियस ईयर देखा जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में जो 2013 का एग्जाम हुआ था bihar ssc के द्वारा, उसी उन्हीं जो जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उन्हीं सभी प्रश्नों को आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि नगर कोझिकोड कहलाता था। तो देखिए फ्रेंड्स, नगर कोझिकोड जो है वह यहाँ पर कालीकट कहलाता था। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। कालीकट केरल में बंदरगाह है और इसी बंदरगाह पर सबसे प्रथम पुर्तगाली यात्री जो वास्को डी गामा थे वह आए हुए थे। इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि राष्ट्रीय गीत इस उपन्यास से लिया गया है, यानी कि जो राष्ट्रीय गीत है वह किस उपन्यास से लिया गया है, तो वह आनंद मठ से लिया गया है। और आनंद मठ के उपन्यास के लेखक कौन है, तो वह है बंकिम चंद्र चटर्जी, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न, निम्न व्यक्ति के समाधि स्थल को विजय घाट कहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो लाल बहादुर शास्त्री है इनके जो है समाधि स्थल को विजय घाट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम बार जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष इस वर्ष चुने गए थे। तो देखिए जो 1929 का लाहौर अधिवेशन हुआ था उसमें इनको जो है पार्टी का अध्यक्ष चुना गया था। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झांसी की रानी के तौर पर कौन प्रसिद्ध है? तो झांसी की रानी के तौर पर लक्ष्मीबाई प्रसिद्ध है। और झांसी की रानी देखिए यहाँ पर उनका मूल नाम अगर पूछा जाए तो मणिकर्णिका हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर उनका पति का नाम पूछा जाए तो आपका हो जाएगा गंगाधर राव। ठीक है फ्रेंड्स, यह भी कितनी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, गंगाधर राव। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध कांग्रेस ने किस वर्ष असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? तो देखिए फ्रेंड्स, असहयोग आंदोलन 1920 में शुरू हुआ था, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक एक यहाँ पर देखिए, एक मानचित्र में समान दाब वाली रेखाएं कहलाती है। तो एक मानचित्र में जो समान दाब वाली रेखाएं कहलाती है वो आइसोबार कहलाती है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैकमोहन रेखा भारत तथा इस देश के सीमा के बीच में है।
तो देखिए फ्रेंड्स, जो मैक मोहन रेखा है वह भारत और चीन के बीच में है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला ताप्ती तथा इस नदी के बीच में स्थित है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला है ये ताप्ती और नर्मदा नदी के बीच में है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा है कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई लगभग है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है वह ऐसे तो अठासी सौ अड़तालीस मीटर है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अठासी सौ पचास मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोला है कि तलचर कोयले की खान यहाँ है। तो जो तलचर कोयले की खान है वह आपके उड़ीसा में है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस उप उस प्रथम ग्रह का नाम क्या है जिसके बारे में खोज ने बताया कि वहाँ दो सूर्योदय होता है। तो देखिए फ्रेंड, जो केपलर सोलह बी है यहाँ पर दो बार जो है सूर्योदय होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जो जनजाति संथाल है वह किस राज्य से संबंधित नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो है जो संथाल जनजाति है वह उड़ीसा, झारखंड और पश्चिम बंगाल इन तीनों देशों में रहते हैं, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, असम में जो है संथाल जनजाति नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत में विशालतम समुद्री तट यहाँ है। तो भारत में जो विशालतम समुद्री तट है वह चेन्नई में है, यानी कि तमिलनाडु हो जाएगा। जो मरीन बीच जिसको मेरीना बीच बोला जाता है वह चेन्नई में है और इसलिए यहाँ पर तमिलनाडु इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड के उत्तर राज्य में उत्तर में स्थित राज्य, तो झारखंड के उत्तर में जो है बिहार स्थित है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अंदर भूमि द्वारा घिरा पत्तन, तो सबसे अंदर जो भूमि द्वारा घिरा पत्तन है वह आपका विशाखापट्टनम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि दिल्ली से कलकत्ता को जोड़ने वाली राष्ट्रीय मार्ग का क्रमांक है। जो तो देखिए फ्रेंड्स, जो दिल्ली से कलकत्ता को जोड़ने वाले राष्ट्रीय मार्ग है वह राज यहाँ पर राष्ट्रीय मार्ग टू है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केसर का मुख्य उत्पादक राज्य जो है जम्मू कश्मीर है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रबी की फसल की कटाई का मौसम इसमें होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, रबी फसल में गेहूं आता है और गेहूं की कटाई आपकी मार्च में होती है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बिहार में स्थित इस्पात संयंत्र है, तो बिहार में देखिए जो टिस्को इस्पात संयंत्र है वही स्थित है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नरौरा नाभिकीय शक्ति केंद्र यहाँ स्थित है, तो जो नरौरा नाभिकीय शक्ति केंद्र है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर एंथ्रासाइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नदियों द्वारा मिट्टी का जमाव कहलाता है। तो नदियों द्वारा जो मिट्टी का जमाव कहलाता है वह एलुवियल कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चीन की संसद कहलाती है। चीन की जो संसद होती है वह नेशनल पीपुल कांग्रेस कहलाती है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जवाहरलाल नेहरू इस समय तक प्रधानमंत्री थे। तो देखिए फ्रेंड्स, जवाहरलाल नेहरू जो थे वह उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर वह उन्नीस सौ चौंसठ तक जो है प्रधानमंत्री बने रहे थे। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है लाल बहादुर शास्त्री बने थे, उसके बाद इंदिरा गांधी बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में संघ शासित प्रदेश की संख्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो 2013 में एग्जाम हुआ था तो उस समय संघ शासित प्रदेश यानी कि सात थे, लेकिन वर्तमान में अगर पूछा जाए तो भारत में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। तो भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन 28 नंबर है कि इस व्यक्ति ने लोकसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा वोटों से जीतने का विश्व रिकॉर्ड कायम किया था। तो ये उस समय का करंट अफेयर्स है और उस समय जो रामविलास पासवान थे वही जो है सबसे ज़्यादा वोटों से जीते थे, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि किसे फ्रंटियर गांधी कहा जाता है। तो ये देखिए बहुत सारे एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछा गया है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर खान अब्दुल गफ्फार खान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है कि इस वर्ष प्रथम व्यक्ति अंतरिक्ष में गए थे। तो देखिए जो 1961 ईस्वी में यूरी गगरिन जो गए थी रूस से, वही इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1961 में। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, ओमेगा थ्री इसका एक वर्ग है। तो ओमेगा जो थ्री है ये वसीय अम्ल का है, ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित निम्न में से कौन परमाणु संरचना के सिद्धांत से संबंधित नहीं था? तो देखिए फ्रेंड्स, जॉन डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत दिया था, रदरफोर्ड ने भी दिया था, बोहर ने भी दिया था। यहाँ पर क्यूरी जो है ये रेडियम से संबंधित है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इस धातु के यौगिक कुछ शीशों तथा साबुन दोनों के घटक हैं। तो देखिए कुछ सीसा और साबुन ये दोनों जो है पोटेशियम में यहाँ होता है, ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इस तत्व का परमाणु भार मानक के रूप में लिया जाता है। तो देखिए जब हम कार्बन सी बारह की बात करते हैं तो यहाँ पर कार्बन होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाइड्रोजन के समस्थानिक की संख्या है, तो हाइड्रोजन के समस्थानिक की संख्या जो है तीन होती है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पिंच ब्लेंड इसका एक अयस्क है, तो जो यूरेनियम का यहाँ पर अयस्क है वह पिंच ब्लेंड है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की मिश्र धातु एल्युमिनियम ब्रॉन्ज में उच्चतम अनुपात में उपस्थित तत्व है, तो देखिए एल्युमिनियम ब्रॉन्ज में जो है नब्बे परसेंट जो है तांबा होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नब्बे परसेंट क्या होता है, तांबा होता है, और दस परसेंट एल्युमिनियम होता है, तो इसलिए यहाँ पर तांबा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अकार्बनिक यौगिक से संश्लेषित प्रथम कार्बनिक यौगिक था, तो प्रथम कार्बनिक यौगिक जो संश्लेषित था वह यूरिया हो जाएगा आपका, और सबसे पहले यूरिया का निर्माण बोहरर ने कराया था, ये आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर बोला है कि वुर्ट्ज अभिक्रिया इसे प्राप्त करने हेतु प्रयुक्त होता है, तो एल्केन को प्राप्त करने हेतु। नेक्स्ट है कि सिरका का पीएच मान लगभग होता है, तो देखिए फ्रेंड्स सिरका का पीएच मान जो है तीन हो, होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लिसरॉल में प्राथमिक एल्कोहलिक समूह की संख्या कितनी है, तो देखिए ग्लिसरॉल में प्राथमिक एल्कोहलिक समूहों की संख्या जो होती है वह दो होती है, ऑप्शन सी हो जाएगा। बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रकाश संश्लेषण का प्राथमिक उत्पादन है, तो प्रकाश संश्लेषण का जो प्राथमिक उत्पादन है वह यहाँ पर ग्लूकोज हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मशरूम है, तो देखिए फ्रेंड्स मशरूम जो है एक कवक है, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यह प्रकंद का एक उदाहरण है, तो देखिए फ्रेंड्स अदरक, अदरक और हल्दी ये जो है प्रकंद का उदाहरण है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर बोला है सबसे जोर से बोल सकने वाले जंतु, तो सबसे जोर से बोल सकने वाले जंतु नील हवेल हो जाएगी, नीली हवेल, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन का समान उत्पादन है, तो प्रकाश संश्लेषण और श्वसन का जो समान उत्पादन है, उत्पाद है वह है आपका जल। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर देखिए यहाँ पर बोला है कि यह अंतःस्रावी ग्रंथि का एक उदाहरण है, तो देखिए फ्रेंड्स जो थायराइड है ये अंतःस्रावी ग्रंथि का एक उदाहरण है। नेक्स्ट देखिए बोला है कि कौन सा अंग पित्त का स्रावण करता है, तो देखिए फ्रेंड्स यकृत जो है ये पित्त का स्रावण करता है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के विकास के पश्चात ही यह तकनीक संभव हुई है। तो डीएनए अंगुली मुद्रीकरण ये जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के पश्चात तकनीक जो है संभव हुआ है। नेक्स्ट है कि निम्न का कारण विषाणु है। तो देखिए फ्रेंड्स, रेबीज जो है ये विषाणु के कारण होता है। बाकी जितने भी तीन ऑप्शन देख रहे हैं ये जो है जीवाणु के कारण होने वाला है। नेक्स्ट, गति का अध्ययन कहलाता है। तो गति का अध्ययन जो है ये काइनेमेटिक्स कहलाता है, ऑप्शन ए। क्वांटम सिद्धांत का सुझाव किसने दिया? तो क्वांटम सिद्धांत का सुझाव फ्लंक ने दिया था, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वह यंत्र जो अत्यधिक तापक्रम को मापता है उसको पायरोमीटर बोलते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है लक्स इसकी इकाई है, तो लक्स जो है प्रदीप्ति का है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यह एक अश्व शक्ति का समतुल्य है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो एक अश्व शक्ति बराबर होता है 746 वाट, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, बोला है कि यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर है तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगी, तो प्रतिबिंब कैसे बनेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, जब वस्तु अवतल दर्पण में वस्तु और प्रतिबिंब दोनों जो है वक्रता केंद्र पर हो तो वहाँ पर जो है वस्तु के समान आकार का प्रतिबिंब बनता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि ऊष्मागतिकी का कौन सा नियम कहता है कि बिना किसी बाह्य कारक की सहायता के किसी कम ताप वाली वस्तु से किसी उच्च ताप वाली वस्तु को ऊष्मा स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ऊष्मागतिकी का दूसरा नियम कहता है, तो ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक वायुयान की ध्वनि समानतः इसके संगत होती है, तो एक वायुयान की ध्वनि जो है वह सौ डेसिबल के बराबर होती है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एक नैनोमीटर बराबर है, तो देखिए फ्रेंड्स एक नैनोमीटर बराबर दस के पावर माइनस नौ मीटर होता है और यहाँ पर सेंटीमीटर में दिया है तो इसको दस के पावर दो से यहाँ पर गुना कर देते हैं, तो यहाँ पर देखिए आपका हो जाएगा, यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका हो जाएगा दस के पावर माइनस सात सेंटीमीटर, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है, तो सौर ऊर्जा का जो प्रमुख स्रोत है वह नाभिकीय संलयन है, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वहां पर देखिए यहाँ पर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि उस राज्य का वर्तमान नाम क्या है जहां नालंदा नाम का प्राचीन शैक्षणिक स्थल था। तो देखिए फ्रेंड्स, जो नालंदा यहाँ पर विश्वविद्यालय है वह बिहार में है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यह प्रसिद्ध स्थल बिहार में स्थित है। तो देखिए इन चारों में से जो अशोक स्तंभ है ये बिहार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि किस लेखक ने जासूसी पात्र पोइरोट पोइरोट की रचना की। तो देखिए फ्रेंड्स, पोइरोट की रचना जो है क्रिस्टी ने किया है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस लेखक ने प्रसिद्ध चरित्र जिक्स की रचना की। तो जिक्स की रचना जो है वुड हाउस ने किया था, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इस राष्ट्र का राष्ट्रीय प्रतीक सिंह नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पाकिस्तान का तो राष्ट्रीय चिन्ह यहाँ पर चांद तारा है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बाकी जो तीन देश हैं इन तीनों देश का प्रतीक चिन्ह सिंह है। नेक्स्ट यहाँ की बात किया जाए, बोला है कि यह दिवस इक्विनॉक्स कहलाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो 21 मार्च होता है और यहाँ पर 23 सितंबर होता है, 23 सितंबर इस दिन जो है, इस दिन जो है सूर्य यहाँ पर दिन और रात बराबर होता है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है 21 मार्च जो है राइट आंसर हो जाएगा। इसी दिन जो है इक्विनॉक्स कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह राजनीतिज्ञ विमान दुर्घटना में मारे गए। तो विमान दुर्घटना में इसमें से देखिएगा तो संजय गांधी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन उस समय का देखिए जो है वह करेंट अफेयर से है और पूछा है यह राजनीतिज्ञ कभी दूर संचार विभाग का कार्यवाही मंत्री नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जो नारायण देख रहे हैं यहाँ पर नारायणन, यही जो है दूरसंचार विभाग का कार्यवाहक मंत्री नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर बोला है कि पुलेला गोपीचंद्र इस खेल से संबंधित है। तो पुलेला गोपीचंद्र जो है वह बैडमिंटन से हैं और साइना नेहवाल के ये कोच भी रह चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह बुकर पुरस्कार विजेता रही हैं। तो ये इसमें से देखिएगा तो अरुंधति राय को जो है बुकर पुरस्कार मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। तो देखिए जब का क्वेश्चन जो 2013 में है उस समय केवल लता मंगेशकर को मिला था, लेकिन अभी फिलहाल देखिएगा तो इसमें सचिन तेंदुलकर को भी मिल चुका है और अटल बिहारी वाजपेयी को भी मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प है, तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर का यह पहला मास है। तो जो चैत होता है, चैत, यही जो है पहला मास होता है भारतीय कैलेंडर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि 5 सितंबर इस कारण मनाया जाता है क्योंकि यह इनका जन्म दिवस था। तो देखिए जो राधा कृष्णन थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, उन्हीं का पाँच सितंबर का जन्मदिन था और टीचर डे मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि इस पुस्तक पर आधारित यूट्यूब वीडियो बहुत लोकप्रिय था। तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी, ऑप्शन डी हो जाएगा, द लास्ट लेक्चर. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह राज्य नमक का उत्पादन नहीं करता है। तो देखिए हमारा जो बिहार है ये जो है नमक का उत्पादन नहीं करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत में पहली बोलती फिल्म थी। तो भारत में जो पहली बोलती फिल्म थी वह आलम आरा थी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म की राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली फिल्म थी। तो सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म की राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो पहली फिल्म थी वह श्यामची आई थी, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, बोला है कि वाक्यांश जस्ट डू इट किस कंपनी से संबंधित है। तो ये जो है नाइक कंपनी से संबंधित है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि एनसैड दर्द निवारक की एक श्रृंखला में आई इसके लिए आता है। तो यहाँ पर आई का फुल फॉर्म बताना है। तो यहाँ पर देखिए आई का जो फुल फॉर्म हो जाएगा आपका यहाँ पर इन्फ्लेमेटरी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो है यहाँ पर 2011 में किस नेता ने अनशन किया तथा इसे सद्भावना मिशन कहा। तो अन्ना हजारे जो 2011 में जो है जो अनशन किए थे उसी को सद्भावना मिशन उन्होंने कहा। तो देखिए हमने जो है जो 2013 में साइंस और यहाँ पर जीके के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे 80 से इक्यासी प्रश्न पूछे गए थे और बाकी जो क्वेश्चन था वह मैथ और रीजनिंग का था उनको हमने करा दिया। यहाँ पर वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेट लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।